नमस्ते दोस्तो पोल्टरी इंडिया चैनल पर मैं नीतीन आप सभी का सागत करता हूँ आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बॉयलर बर्स की लिफ्टिंग कैसी की जाती है आज हमारा लिफ्टिंग का दिने करके आप देख सकते हैं कि हमने शेड में कई पूरी रोशनी बंद कर दिये इसलिए बार एक एलेडी की रोशनी चाल हूए ताकि बर्स पकड़ने में आसानी हो यह देखिए आपको बेट मशीन और उसके नीचे टंगा हुआ जाला दिख रहा है दोस्तो हमें बर्स को उठा के लाना है और इस जाले में डालना है या तक हमारी दिम्मेदारी फिर वो जाले से बर्ड उठा के गाली में भरना ये गाली वाली की दिम्मेदारी रहती है दोस्तो अब ये हमारी शेट पे गाली लगने वाला है और हम पूरे काटे शुरू से लेकर इन तक या पे लिखेंगे ये देखो गाली आ चुका है हमारे लोग अभी बर्ड को लाके धाल रहे हैं यह देखिए इन्होंने 15 की कॉंटिडी बूलिए जैसे 15 अनक पूरे हो जाएंगे हम वेट मशिन पर जो अंकाएंगा हो देखेंगे यह देको 3500 अंका है यह हो गया काटा अब वो लोग उठाके गाड़ी में बढ़ेंगे यह देखिए बस से मेई प्रोसेस है दोस्तों हर काटा वेट होने के बाद आपको आपके डाइरी में आपके डीसी बुक में लिखना ज़रूरी है गलती की कोई गुण्याइश नहीं नुकसान अपना ही है बस अब यही सिलसिला पुरी गाड़ी भरेतने तक चालू रहेगा यह देखिए फिर वापस से काटे में बच्चे डाले हो गए पुरी कॉंटीडी 15 फिर से वेट किया जाएगा यह देखिए इन्होंने छोड़ दिये काटा रोक दिया गया है और अभी वेट देख लिया चलो उठाओ फिर से काटा यह उड़ गया पुरा माल यह जो आपको वीडियो में दिख रहा है कि उदर से वो लोग बड्स लाक के काटे में डाल रहे है तो आपको वो रूम में जो लाइट दिख रहे है वो रोशनी सिप वो रूम तक ही सीनी ते दोस्तों उसके पीछे जो शेड है उसमें पूरी त जाना आसान होता है दोस्तों अगर आप लाइट की रोशनी या दिन के रोशनी बड्स को पकड़ने जाते हो तो बड्स हाथ में तो इतनी आसानी से नहीं आएंगा लेकिन वो भागदोल करेंगा ट्रेस में आएंगा अपना वेट लॉस करेंगा और पूरा माल आपका ट्र आपको बताएंगे नहीं बैच आने के पहले शेट की सपाई कैसे करते हैं ब्रूडिंग की वेवस्ता कैसी करते हैं शेट को पूरी तरह से बैक्टिर्यमुक्त कैसे किया जाता है उसके लिए क्या करना पड़ता है यह सबी बाते हम आपको आने वाले वीडियो में बताएं आपको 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 आपक